Hello students, class second, subject English grammar, chapter number twelve, sentence. Sentence mean time. Sentence का मतलब क्या होता है? टाइम, समय से। The verb in the sentence show the show the time and action और स्टेट ऑफ बीइंग। इसमें क्या है, आपको टाइम दिखाया जाएगा, कार्य दिखाया जाएगा और अवस्था दिखाई जाएगी। सच एज ये देखो। अब हम देखते हैं एक्सरसाइज। एक्सरसाइज में हमें सीखना है प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर। हम कैसे पहचान करेंगे ये प्रेजेंट है, ये पास्ट है, ये फ्यूचर है। इसके लिए बहुत अच्छा आइडिया है, वो क्या है तो आगे हम देखते हैं। इसमें आपको क्या दिख रहा है, यहाँ पे आपको वर्ब दिख रही है, हेल्पिंग वर्ब, यहाँ पे हैव है। आपको एक बात याद रखनी है, यदि कहीं एस, ई एस या इज, एम या आर या हैज़ या हैव, इनमें से कुछ भी आता है। देखो एस या E S, is, am, are, plus, has और हैव, इनमें से कुछ भी आता है तो आपको बिल्कुल क्या याद रखना है, कौन सा टेंस होगा, प्रेजेंट टेंस। कौन सा टेंस होगा, प्रेजेंट। अब पास्ट की पहचान देखो, पास्ट में आप क्या देखोगे, वर्ब की सेकंड फॉर्म, फिर इसके लिए इजी क्या है, वाज, वर एंड हैड। बस आपको इतना सा याद रखना है। या अगर कहीं भी इनमें से कुछ भी मिले तो वह वह क्या हो जाएगा, पास्ट हो जाएगा। यदि आपको कहीं भी विल और सेल मिली तो वो आपका क्या हो जाएगा, फ्यूचर हो जाएगा। ये आपको याद रखना है। ये देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, हैव. हमने अभी देखा था हैव कहाँ पे आता है, प्रेजेंट में, तो कहाँ कौन सा टेंस हो जाएगा, प्रेजेंट। यहाँ पे देखो आर, आर कौन से टेंस में आता है, प्रेजेंट में, तो कौन सा टेंस हो जाएगा, प्रेजेंट। ये देखो बिल, हमने अभी देखा था बिल कौन से टेंस में आता है, फ्यूचर में, तो क्या हो जाएगा, फ्यूचर। देखो इसमें एस है, एस कौन से टेंस में आता था, सिंग्स, प्रेजेंट में, तो क्या हो गया, एस हो गया। अब देखो वेंट, ये क्या है, सेकंड फॉर्म है, तो किस क्या हो जाएगा, हमने देखा था सेकंड फॉर्म कहाँ आती है, पास्ट में, तो क्या करना है, इस टाइप से ये आपको फिल करने हैं। अब आते हैं action words using present continuous, what is happening. अब आते हैं प्रेजेंट कंटिन्यूअस। प्रेजेंट कंटिन्यूअस में होता है कि क्या काम हो रहा है। जैसे ये देखो चिड़िया क्या कर रही हैं, उड़ रही हैं। लड़की देखो क्या कर रही है, अपना होमवर्क कर रही है। मदर इज कुकिंग फूड, जो मम्मी है वो क्या कर रही है, खाना बना रही हैं। तो इसमें देखते हैं हमें क्या करना है क्वेश्चन में। Look at the picture and write what is happening. आपको देखना है, ये देखो यहाँ पे कि क्या हो रहा है, वो आपको यहाँ पे फिल करना है। जैसे है ये देखो ये क्या हो रही है, पेंटिंग हो रही है तो आपको दे इसमें बोला गया है दिव्या इज़ क्या कर रही है, पेंटिंग, तो क्या फिल कर देना है, पेंटिंग। अब सेकंड देखो, सेकंड था राहुल इज़, जो राहुल है वो क्या कर रहा है, यहाँ पे देखो ब्रशिंग कर रहा है, ब्रश कर रहा है, तो देखो क्या लिख दिया, ब्रशिंग। ये देखो टीवी देखना, टीवी देखना क्या होता है, वॉचिंग। ये देखो राइटिंग, स्विमिंग, तो ये क्या हो गए आपके, इस टाइप से ये आपको फिल करने हैं। देखो डॉग्स आर बार्किंग, तो इस टाइप से आपको ये कंप्लीट चैप्टर फिल करना है।